दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम hafte ki baat में आपका स्वागत है। इस हफ्ते की कुछ बड़ी और प्रमुख खबरों पर हम अपनी बात कहेंगे। जैसा कि हर बार शनिवार को हम ये कहते हैं, टिप्पणियां करते हैं खबरों पर, और हम कोशिश करते हैं कि जो हफ्ते की खबरें हैं उनके तह में जाया जाए, उसके पीछे क्या कहानी है, असल असलियत क्या है। क्योंकि आजकल टेलीविज़न पर जो खबरें आती हैं उनका न सर होता है न पैर होता है, केवल प्रचार होता है, प्रोपेगेंडा होता है। अखबारों में जरूर अभी भी, खासकर अंग्रेजी के अखबारों में, कुछ प्रमुख अखबार ऐसे हैं जो खबरों के लिए बेहतर हैं और एक हद तक प्रोफेशनल ढंग का उनकी अप्रोच भी है। लेकिन दोस्तों, हम NewsClick में जब hafte ki baat आपके सामने पेश करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि बेशक खबरें हम कम लें, लेकिन हम उनके तह में जाएं और एक-एक चीज को बारीकी के साथ, ऑब्जेक्टिव ढंग से, फैक्ट्स के साथ आपके सामने लाएं। हमारी आज की पहली जो खबर है कि इस हफ्ते के तीन बड़े राजनीतिक रूप से बेहद महत्वाकांक्षी पॉलिटिशियन कौन-कौन है और उनकी जो राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हैं वो क्या नया गुल खिला रही हैं और भविष्य में क्या वो नक्शे बना सकती हैं या नक्शे बिगाड़ सकती हैं। तो हमारे पहले जो सबसे बड़े महत्वाकांक्षी सियासतदान हैं वो हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह इस हफ्ते के। और उन्यासी अस्सी साल की उम्र में भी जनाब अमरिंदर सिंह इस्तीफा देने के बाद न सिर्फ वो Congress आलाकमान से क्षुब्ध हैं, इसके बावजूद कि वो जानते हैं कि उनके मुख्यमंत्री रहते हुए Congress वहां लड़ाई से बाहर जा चुकी थी, कुछ ही महीने के बाद चुनाव होना है, लड़ाई के बाहर थी, ये बात स्वयं उनकी एजेंसियों ने भी उनको जरूर बताई होगी। लेकिन दोस्तों, वो न केवल नाराज हैं बल्कि वो भारतीय जनता पार्टी के लिए अब जबरदस्त ढंग से तैयारी भी कर रहे हैं। उन्होंने साफ कहा है कि वो BJP में नहीं जाएंगे, लेकिन यह भी क्लियर है, उन्होंने कहा नहीं है, लेकिन उनकी सारी बातों से, उनके अब तक के सारे मूव से यह क्लियर है कि वो BJP का खेल खेलेंगे। जो चीजें वो अब तक कह रहे हैं और उनके जो अप्रोच रही है अब तक, उससे साफ जाहिर है कि वो किसी बड़े दबाव में रहे हैं।
एक महाराजा, अपने को महाराजा कहलाना आज के हर उस व्यक्ति को पसंद है जो किसी स्टेट से आया है और डेमोक्रेसी में जिसकी स्टेट अब कोई अस्तित्व में नहीं है, कोई वजूद उसका नहीं है, कोई उसकी संवैधानिकता नहीं है, लेकिन महाराजा लोग महाराजा कहलाना बहुत पसंद करते हैं। तो पटियाला महाराज जो हैं वो काफी ताकतवर व्यक्ति माने जाते रहे हैं, लेकिन न जाने क्या इस बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने क्या जादू किया है उन पर या क्या गुल खिलाया है कि वो ऐसा लगता है कि अब जैसे उदाहरण के तौर पे पिछली बार वो आए, उन्होंने कहा कि हम किसी से मिलने नहीं जा रहे हैं, हम तो अपना घर खाली कर, करेंगे, लेकिन अपनी ही बात को वो पलट गए। अब ये कैसा महाराजा है जो अपनी बात पर पलट जाए। वो अगली सुबह अमित शाह जी के यहाँ चले गए, जो देश के गृह मंत्री हैं, और वहाँ से जब निकले तो उन्होंने जो जो बयान दिए वो बड़े दिलचस्प थे। उन्होंने कहा कि Congress छोड़ने जा रहे हैं, अपनी नई पार्टी बनाने जा रहे हैं, BJP. ये भी अभी क्लियर नहीं है कि नई पार्टी बनाएँगे कि नहीं, लेकिन लगभग साफ हो चुका है कि वो नई पार्टी बनाने जा रहे हैं। एक कंफ्यूजन था कि क्या वो BJP में शामिल होंगे, उन्होंने कहा नहीं शामिल नहीं होंगे, लेकिन उन्होंने एक बार भी नहीं कहा कि सेकुलर, सेकुलरिज्म के नाम पर वो जीवन भर Congress की पॉलिटिक्स करते रहे, काफी समय, जीवन भर तो नहीं, काफी समय, लेकिन वो कम्युनल BJP, BJP Congress के लोग तो BJP को कम्युनल कहते हैं, तो कम्युनल BJP से पंजाब में कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे जिसने किसान आंदोलन के साथ, हमारे किसानों के साथ इतनी नाइंसाफी की है। यह वक्तव्य भी उन्होंने देने का कोई साहस नहीं किया। यानी आज पंजाब के घर घर में भारतीय जनता पार्टी की काफी आलोचना होती है। भारतीय जनता पार्टी हाल के दिनों में पंजाब में जिसका कोई स्थिति नहीं रह गई है राजनीतिक रूप से, एक ऐसा स्टेट है, कई स्टेट ऐसे देश के हैं, लेकिन पंजाब नॉर्थ इंडिया के स्टेट में शायद इकलौता स्टेट है जहाँ पंजाब, जहाँ भारतीय जनता पार्टी की हैसियत बिल्कुल नेस्तनाबूद है। पहले भी उनके तीन विधायक होते थे और वो भी अकाली दल के कारण, लेकिन इस बार बहुत मुश्किल है जब तक कि कोई तिकड़म ना हो जाए। लेकिन अमरिंदर सिंह ने एक बार भी भारतीय जनता पार्टी की आलोचना नहीं की, खासकर किसान आंदोलन के कॉन्टेक्स्ट में। तो एक अति महत्वाकांक्षी ये राजनेता आखिर क्यों ऐसा कर रहे हैं? पंजाब के जो राजनीतिक लोग हैं उनका कहना है कि कुछ ऐसी चीज जरूर है सरकार के दिमाग में जिसकी वजह से राजा अमरिंदर सिंह, कैप्टन अमरिंदर सिंह, ऐसा लगता है कि BJP की कोर्ट में जाकर और बॉल कहीं और फेंक रहे हैं। क्या इसका मतलब है? क्या इसके निहितार्थ हैं? असलियत क्या है? ये दिन में, दिन प्रतिदिन तो नहीं, लेकिन एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब इसका खुलासा ज़रूर होगा। तो एक हमारे महत्वाकांक्षी अमरिंदर सिंह है इस सप्ताह के, दूसरे महत्वाकांक्षी उन्हीं की पार्टी के सिद्धू साहब, नवजोत सिंह सिद्धू साहब हैं, जिन्होंने अमरिंदर सिंह को अपदस्थ करने में बड़ी भूमिका अदा की। लेकिन जैसे ही charanjit singh channi मुख्यमंत्री बने, वो नाराज़ हो गए। पहले नाराज़ थे कि अमरिंदर जा क्यों नहीं रहे हैं, अब वो नाराज़ हो गए कि चन्नी आ क्यों गए। शुरू में कहा कि नहीं, वो तो हमारी आ, हम लोग मिलके काम करेंगे, लेकिन जैसे ही चन्नी साहब काम करना शुरू कर दिया उन्होंने, और जैसे ही इनको एहसास हो गया कि ये तो काम करने वाला आदमी है और चुनाव में अगर Congress जीत गई तो बहुत मुश्किल होगा उनके लिए, तो सिद्धू साहब पटियाला भाग गए अपने घर। संजोगवश अमरिंदर सिंह भी पटियाला के, सिद्धू साहब भी पटियाला के। अब फिर से एक समझौता हो रहा है, कहा जाता है कि चार नवंबर, चार अक्टूबर तक सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब एक दिन बचा, दो दिन बचा है, लेकिन असलियत क्या है? क्या वाकई सिद्धू साहब और चन्नी साहब में सब कुछ ठीक हो जाएगा? अगर इस बार ठीक भी हो गया, मेरा ऐसा मानना है कि अगर ऐसा ठीक भी हो गया तो चुनाव से ऐन पहले सिद्धू साहब फिर अड़ंगा लगाएँगे, और वो मुख्यमंत्री ही नहीं बल्कि पूरी Congress कमेटी के जितने बड़े नेता हैं, जितने बड़े नेता, चाहे वो सुनील जाखड़ हो, चाहे और रंधावा साहब हो या ब्रह्म मोहिंद्रा साहब हो, कोई हो, वो निश्चित रूप से किसी की नहीं मानेंगे और वो ये चाहेंगे कि चुनाव में जो उम्मीदवार तय किए जाएँ वो सिर्फ और सिर्फ उनकी इच्छा से। और मेरा अनुमान है कि चुनाव से ऐन पहले पंजाब Congress कमेटी बनाम Congress, प्रदेश Congress के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के बीच में टकराव होना लाजमी है। बहुत चांसेज हैं कि charanjit singh channi और श्रीमान नवजोत सिंह सिद्धू, इन दोनों में फिर से टकराव चुनाव से ऐन पहले होगा। अगर ये नहीं होता है तो माना जाएगा कि नवजोत सिंह सिद्धू ने जरूर राजनीतिक रूप से उनमें थोड़ी प्रौढ़ता आई है। तो मुझे लगता है कि दूसरे व्यक्ति नवजोत सिंह सिद्धू हैं इस सप्ताह के अति महत्वाकांक्षी राजनेता, जो क्रिकेटर से राजनेता बने हैं और जिनके कामकाज के तरीकों में अभी भी राजनीतिक लहजा या राजनीतिक अंदाज नहीं आया है। वरना कोई प्रदेश Congress कमेटी का अध्यक्ष अपनी सरकार के गठन के तत्काल बाद जब नया मुख्यमंत्री आया हो उनकी पार्टी का, और वो भी काफी एक बड़ी शख्सियत, वो अचानक रूठ कैसे जाएगा, अचानक इस्तीफा कैसे दे देगा? अचरज।
लेकिन Congress आला कमान ने, खासकर माना जाता है कि प्रियंका गांधी, उन्होंने न जाने कैसे सिद्धू साहब पर भरोसा किया और सिद्धू साहब अब Congress पर कितना भरोसा करेंगे इस चुनाव तक या चुनाव के बाद, ये देखना बाकी होगा। तीसरे तीसरे जो हमारे इस सप्ताह के सबसे अति महत्वाकांक्षी सियासतदान कह सकते हैं, पहले सियासत के रणनीतिकार थे, अब सियासतदान बनते जा रहे हैं, वो हैं श्रीमान प्रशांत किशोर। प्रशांत किशोर ने अपनी यात्रा शुरू की थी नरेंद्र मोदी जी, जो भारत के प्रधानमंत्री हैं, जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उनके चुनाव कैंपेन से उन्होंने अपना करियर शुरू किया था चुनाव स्ट्रेटजिस्ट के रूप में, चुनाव के रणनीतिकार के रूप में। ये गुजरात की बात मैं कर रहा हूं 2014 से बहुत पहले। और 2014 में भी उन्होंने कमान संभाली और उनका अपने मित्रों के बीच, अपने समर्थकों के बीच ये दावा रहता है कि उन्होंने चुनाव जिता दिया नरेंद्र मोदी को। अब इस खुशफहमी का कौन कौन इस पर इस पर इस पर आई मीन भरोसा करे? कौन नहीं जानता कि नरेंद्र मोदी की विजय में, उनकी जीत में 2014 में बहुत सारे फैक्टर्स थे। यूपीए की कमजोरियां थीं, भारत के जो बड़ी कारपोरेट लॉबी है उसका नरेंद्र मोदी जी और भाजपा को पूरा समर्थन था, आरएसएस का बड़ा नेटवर्क था, अपॉर्चुनिटीज थी, मीडिया कैंपेन भी था, बहुत सारे फैक्टर काम कर रहे थे। लेकिन प्रशांत किशोर का मानना है कि सिर्फ और सिर्फ वो अकेले उन्होंने नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनवा दिया। और शायद इसी तरह की महत्वाकांक्षी बोल से क्षुब्ध होकर नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने उनको बाहर का दरवाजा दिखा दिया और फिर उनको अपनी पार्टी में कभी कैंपेन इंचार्ज या कैंपेन के स्ट्रेटजिस्ट के तौर पे नहीं आमंत्रित किया। लेकिन BJP के साथ उनके रिश्ते बुरे कभी नहीं रहे, रिश्ते बरकरार रहे, ऐसा कहा जाता है। फिर वो अचानक नीतीश कुमार जी के साथ आए, दक्षिण के बहुत सारे राजनेताओं के साथ उन्होंने काम किया, आम आदमी पार्टी के साथ काम किया अरविंद केजरीवाल के, और अरविंद केजरीवाल अपने जमाने के भयानक महत्वाकांक्षी और आज भी हैं, लेकिन कुछ समय तक दोनों में पटी, बाद में खटक गई। अब सुना है कि फिर पटने की बात चल रही है। इसके बाद उन्होंने फिर से नीतीश कुमार की पार्टी में उपाध्यक्ष का पद ग्रहण कर लिया। नीतीश कुमार ने खुलासा कर दिया अपने एक बयान में कि ये तो अमित शाह के कहने पर उन्होंने किया है। बड़ी दिलचस्प बात। लेकिन अब नीतीश कुमार से अलग होकर, Congress के खेमे से भी डिटैच होकर अब वो टीएमसी की तरफ मुखातिब हैं और भवानीपुर से वो बाकायदे मतदाता बन चुके हैं। तो क्या माना जाए कि वो टीएमसी के राज्यसभा एमपी के रूप में जल्दी ही भारत की पार्लियामेंट में दिखाई पड़ेंगे? इस बारे में जब पूछा गया सौगत राय से, जो टीएमसी के बड़े बुजुर्ग नेता हैं, तो उन्होंने कहा उन्हें इस बात की जानकारी नहीं है।
लेकिन ये एक नियम ज़रूर है कि जो व्यक्ति कहीं से राज्यसभा का मेंबर बनना चाहता है, उस स्टेट में उसको वोटर होना चाहिए। तो बिहार के रहने वाले प्रशांत किशोर ने बिहार में कोई संभावना नहीं देखी तो उन्होंने बंगाल के भवानीपुर से अपने को वोटर के रूप में दर्ज कराया है। इसका एक बड़ा मतलब निकलता है कि शायद वो राज्यसभा के कंटेंडर हैं या उनको कहा गया होगा कि आप ऐसा कर लीजिए। इस बीच में उन्होंने गोवा गोवा में उन्होंने जो Congress के वरिष्ठ नेता फलेरियो साहब, जो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, उनको टीएमसी में ला दिया। बड़ी कामयाबी है। पहले वो Congress को जिता रहे थे उत्तराखंड में, पंजाब में, उत्तर प्रदेश में। सुना गया था कि प्रियंका गांधी और राहुल गांधी से उनकी बातचीत हो चुकी है, फाइनल हो गया है, शायद उनको पार्टी में महासचिव बना दिया जाएगा, लेकिन खटक गई। क्यों? क्योंकि Congress ने कहा था कि आप गुजरात हमें जिताइए, लेकिन वो ये चाहते थे कि गुजरात तब वो जिताएँगे जब उनको पार्टी का जनरल सेक्रेटरी वगैरह बना दिया जाए और गुजरात का इंचार्ज बना दिया जाए और पार्टी की कोई कमेटी, कोई नेता उनके काम में इंटरफियर न करे। सुना है कि कांग्रेसियों ने कह दिया कि भाई हमारी Congress ऐसे चलती नहीं कि हम Congress कमेटी को इग्नोर कर दें, आपको कंसल्टेशन से काम करना पड़ेगा। वो रूठ गए और वो चले गए। चले गए तो टीएमसी में उनको फ्री हैंड मिलेगा संभवतः, और अब वो टीएमसी के साथ हैं, टीएमसी के लिए कैंपेन कर रहे हैं पूरे देश में। उनका इरादा है, वो उनके उनके मित्र कहते हैं कि अब ममता बनर्जी को प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट के रूप में प्रोजेक्ट करने के लक्ष्य से वो प्रेरित हैं। देखिए Congress और उनके बीच में क्या बनता है। और छोटे मोटे अगर आप एक और नाम ले लेंगे इन तीनों के अलावा तो kanhaiya kumar हैं, लेकिन प्रमुख तीन ही चेहरे हैं इस सप्ताह के अति महत्वाकांक्षी। kanhaiya kumar का इसलिए मैं नाम जोड़ रहा हूं कि एक मार्क्सवादी जब Congress में या BJP जैसी किसी इस तरह की पार्टी में जाता है तो निश्चित रूप से एक बड़ा आश्चर्यजनक वैचारिक रूपांतरण होता है और उसका कोई लॉजिक भी होना चाहिए। लॉजिक दिया kanhaiya kumar ने कि Congress को बचाना बड़ा जरूरी है और Congress बचाने वो आ रहे हैं, तो ये भी एक अति महत्वाकांक्षा है कि एक व्यक्ति से Congress बच जाएगी। Congress को जनता बचाएगी अगर Congress चाहेगी तो, अगर जनता के लिए काम करेगी तो। नेता से तो Congress बचने से रही, वो भी जेएनयू के फार्मर प्रेसिडेंट से, जिसने किसान मजदूर आम लोगों में अभी काम ही नहीं किया है, सिर्फ एक चुनाव लड़ने के। तो ये महत्वाकांक्षियों की एक सूची मैंने इस सप्ताह की पेश की और देखना है कि क्या आगे होता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की दो जजों की बेंच ने, जो जस्टिस खानविलकर साहब की बेंच है, उसने एक ऑब्जर्वेशन दिया एक याचिका की सुनवाई के दौरान कि दिल्ली का गला घोंट रहे हैं किसान आंदोलनकारी। वो धरने प्रदर्शन के कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात ये कही। तो ये जो बात है, एक ऐसी याचिका थी ये जो याचिका किसान महापंचायत नाम के एक ऐसे संगठन द्वारा दायर की गई है जो दरअसल किसान आंदोलन का जो मौजूदा जो सांगठनिक संरचना है उसका हिस्सा नहीं है, और उसकी याचिका पर जो जंतर मंतर पर धरना वगैरह करना चाहता है उस पर यह कमेंट आया है। अब ये बड़ा कंफ्यूजिंग है कि किसको संबोधित किया जा रहा है, लेकिन किसान आंदोलनकारी इससे बहुत आहत हैं कि उनको दिल्ली का गला घोंटने वाला कहा जा रहा है। राकेश टिकैत से लेकर और कई किसान आंदोलनकारी नेताओं ने इस पर टिप्पणियां की हैं। एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं भी मानता हूं कि माननीय कोर्ट को इस तरह का ऑब्जर्वेशन, जाहिर है कोर्ट का अधिकार है, कोर्ट कुछ भी कह सकता है, कोर्ट की मंशा पर हम कोई शक नहीं कर सकते। कोर्ट ने इस बात की एक चिंता जाहिर की है कि दिल्ली में आवागमन का गतिरोध नहीं होना चाहिए, उसमें किसी तरह का अविरोध नहीं, अवरोध नहीं होना चाहिए, लोगों की लोगों की आवाजाही पर प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। ये बात सही है, लेकिन किसानों का कहना है कि उन्होंने व्यवस्था ऐसी कर रखी है कि कोई भी सड़क बाधित नहीं हो रही है। और दूसरी बात उनका कहना है कि ये बाधित तो सरकार कर रही है, उन्होंने तो चाहा था कि उनको जगह दी जाए दिल्ली में ताकि वो धरना प्रदर्शन कर सके, लेकिन दिल्ली की दिल्ली में केंद्र सरकार ने, दिल्ली सरकार ने किसी ने भी ऐसा नहीं किया, तो हम करते क्या? ऐसी स्थिति में हम जहां थे वहीं बैठ गए और शांतिपूर्वक हम बैठे हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन है उस पर किसान आंदोलनकारियों का जो दुख है, क्षोभ है, वो उन्होंने अपने शब्दों में जाहिर किया है। और चलते चलते दोस्तों, हम आज एक छोटा सा कमेंट महात्मा गांधी, महात्मा गांधी की आज जयंती है 2 अक्टूबर। दुनिया भर में महात्मा गांधी याद किए जाते हैं और महात्मा गांधी ने आज के दिन, मैं इसलिए महत्वपूर्ण मानता हूं महात्मा गांधी का ये कोट कि हमारे देश में जो मीडिया है उसको कोई मीडियापुरम कहता है, कोई टीवीपुरम कहता है, कोई गोदी मीडिया कहता है, लेकिन लोगों ने इस मीडिया के बड़े हिस्से पर, खासकर टेलीविजन पर और हिंदी के बड़े अखबारों पर भरोसा करना कम कर दिया है या लगभग बिल्कुल छूट गया है। लोग मनोरंजन के लिए देखते हैं, लोगों को लगता है कि मृदंग बजता है, ढोलक बजती रहती है इस पर, चलो प्रचार की ढोलक, तो लोग देखते रहते हैं और उसी तरह का दिमाग बनता रहता है। इतनी सारी नफरत और इतनी सारी एक दूसरे समाज के विभिन्न हिस्सों में टकराव और द्वेष फैलाने वाली चीजें उस पर सुनाई पड़ती हैं कि लगता है कि ये किस समाज का टेलीविजन है। फेक न्यूज को लेकर सिर्फ न्यूयॉर्क टाइम्स ने नहीं, फ्रांस 24 टेलीविजन ने भी अभी हाल में एक बड़ी खबर दी है। तो ऐसे में प्रेस और मीडिया को क्या होना चाहिए? महात्मा गांधी का ये कोट मैं आपके सामने पेश करता हूं और इसके बाद अपनी बात खत्म करता हूं। महात्मा गांधी ने कहा था कि पत्रकारिता का लक्ष्य जनता की सेवा है और असल जो पत्रकारिता का कर्तव्य है लोगों के दिमागों को शिक्षित करना, लोगों के दिमाग में अच्छी बातों को रखना, उनके दिमागों में जहर भरना नहीं है। तो महात्मा गांधी की इसी टिप्पणी के साथ उनको श्रद्धांजलि। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।